महेंद्र जी, क्या कहेंगे, जो ताज है, जो जिम्मेदारी है अध्यक्ष पद की, उसको लेकर के कितनी चुनौती आपके सामने है?
देखिए, अभी तो मुझे अध्यक्ष बने हुए लगभग आठ महीने हो रहे हैं।
जी।
और राजनीतिक जीवन में चुनौती दो प्रकार की होती है।
जी।
एक चुनौती तो विपक्ष द्वारा जो चीज़ें खड़ी की जाती है उसको, उसका समाधान निकालना।
जी।
लेकिन मैं उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में अगर कहूँ तो हमारे सामने आज की तारीख में मुद्दाविहीन विपक्ष है।
हम्म। अच्छा।
और जब मैं मुद्दा विपक्ष की बात कर रहा हूँ तो चुनौती मैं मानता हूँ कि जाम खड़े हैं वहाँ पर स्थिर बने रहे, कि पांच लोग तो हमारे पास है, विधानसभाएं हमारी लगभग लगभग पर दो तिहाई बहुमत में हम लोग हैं, नगर पालिका नगर निगम में हम नब्बे परसेंट हम जीत विजयी है।
हम्म। हम्म। जी। ठीक है।
तो अगर मैं चुनौती के रूप में कहूँ तो मेरे सामने इस वो स्थिति बनी रहे, ये एक पक्ष मैं अपने ऊपर लेता हूँ कि मेरा उत्तरदायित्व तो रहेगा कि उस चीज़ को हम यथावत बनाए रखें।
हम्म। ठीक। ठीक है।
और उसके लिए हमारे काम का जो सिस्टम है वो है कार्यकर्ता के अंदर उत्साह खड़ा करना।
हम्म।
और पिछले दिनों मैं कह सकता हूँ हरिद्वार का एक नगर पालिका का उस पंचायत का चुनाव हुआ और पहली बार उत्तर प्रदेश में मिले, उत्तराखंड के इतिहास की अगर मैं बात कहूँ तो ऐसा जिला है जहाँ ब्लॉक प्रमुख से लेके जिला पंचायत अध्यक्ष से लेके और जिला पंचायत उपाध्यक्ष से लेके सारे पद निर्विरोध जीते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसके मायने क्या, हमने मैंने जो मेरा जो पहला कार्य था कार्यकर्ता उत्साह खड़ा करना, और उस आधार पर मैं कह सकता हूँ कि उसके कारण हमको एक अच्छा रिजल्ट प्राप्त हुआ है।
बड़ी बात। हम्म। हम्म।
इसके साथ साथ अब उत्तराखंड के अंदर हो चाहे देश के किसी भी कोने में हो, अब लोग विकास को आंखों से देखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और जब मैं ये बात कहता हूँ तो मैं उत्तराखंड की परिप्रेक्ष्य अगर कहूँ तो आज उत्तराखंड का हर गांव के अंदर बिजली है, जो कभी हमारे लिए दिवा सपना हुआ करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज उत्तराखंड के हर गांव तक सड़क जा रही है, हर घर में पानी का कनेक्शन है, और टेलीफोन जैसे आज के युग में जो तकनीकी युग है तो इंटरनेट का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में हमने दूर दराज के क्षेत्रों, यहाँ तक कि तिब्बत बॉर्डर नीति तक फोर जी सेवा काम कर रही है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
तो जब विकास दिखाई देता है तो फिर चुनौतियां भी कम होती हैं।
हम्म। चुनौतियां कम होती हैं। लेकिन आप कह रहे हैं कि विपक्ष जो है मुद्दा विहीन है, लेकिन ये देखा जा रहा है कि सड़कों पर लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, अलग अलग मुद्दे हैं, चाहे वो अंकिता मर्डर केस का मामला हो, वो चाहे पेपर लीक का मामला हो, वो चाहे जोशीमठ का मामला हो, वो हरिद्वार का मामला हो, इतने सारे मामले हैं और विपक्ष लगातार बम्बार्डमेंट कर रहा है।
देखिए, मैं अगर इन विषयों पर अलग अलग आपके सामने रखूं तो जहाँ तक अंकिता हत्याकांड का, ठीक है कि उत्तराखंड के अंदर हम इस वक्त स्वीकार करते हैं कि बहुत दुखद घटना हुई है और उस घटना अभी तक इससे पहले दूसरे सरकारों में भी सब घटनाएं हुई जो नहीं होनी चाहिए, हाँ, मैं बता रहा हूँ उसमें, लेकिन तत्काल चौबीस घंटे के अंदर अभियुक्त को जेल में डालना, बॉडी रिकवर करना और एक एक व्यक्ति जिस पर उनके परिवार के लोगों को संदेह था, शक था, आज जेलों की सलाखों के अंदर है।
हम्म। जी। लेकिन भट्ट साहब मुद्दा तो है ही। हम्म। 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 हम्म।
ये भी उत्तराखंड के अंदर एक नज़ीर पेश हुई है। यहाँ तक कि उन परिवारों को आज इतना भय का माहौल है कि उत्तराखंड में रहने की स्थिति में नहीं है।
हम्म। हम्म।
और एक मैसेज देने का काम किया मुख्यमंत्री जी ने। जहाँ तक बेरोजगार का विषय है, अभी तक उत्तराखंड के अंदर हर परीक्षा जो होती हो उसमें नकल हुई है, इसका एक माहौल बना रहता था और मुद्दे दबा दिए जाते थे।
हम्म। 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 ठीक है।
पहला मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने एक एक मुद्दे को उठाकर ऐसे जो अपराधी थे वो जेलों के अंदर डाले हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज उत्तराखंड के अंदर भारत का सबसे सख्त कानून, जिसमें नकल विरोधी कानून, और सबसे सख्त कानून जिसमें आम्र जेल की सजा है।
हम्म। नकल विरोधी कानून की बात कर रहे हैं। हम्म। लेकिन उसके बाद पेपर लीक हो रहे हैं।
नहीं नहीं, उसका तो कहीं नहीं हो, उसका कोई पेपर लीक का घटना नहीं हुई।
हाँ।
कानून जो हमने बनाया और जो पहले के समय के जितने पे, पेपर लीक के मामले थे वो अभियुक्त आज जेल के अंदर हैं।
हाँ। हम्म। अंकिता मर्डर केस में आपने तो एक बात छोड़ दी, विपक्ष डिमांड करता रहा बार बार कि सीबीआई जांच की मांग हो।
और
विपक्ष ये भी कहता रहा कि BJP खास एक विशेष वीआईपी व्यक्ति को छुपा रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ी पार्टी आज की तारीख में बन गई है।
ठीक है।
बहुत से लोग पार्टी से जुड़ते हैं, बहुत से लोग जुड़ते हैं तो स्वाभाविक रूप से हम भी स्वीकार मानते हैं कि हमारा कार्यकर्ता के अंदर वो सब दुर्गुण नहीं आने चाहिए जो समाज के अन्य क्षेत्रों में है।
हम्म हम्म।
फिर भी ऐसी परिस्थितियां निर्माण हो सकती है तो हमने तत्काल उस व्यक्ति को पार्टी से निकाला निकाला उसके परिवार के पिताजी भी हमारी पार्टी में, उनको पार्टी से निकाला और ये संदेश हमने दिया है कि हमारे यहाँ इस प्रकार के लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
जहाँ तक आपने एक विषय कहा कि भाई कांग्रेस ने उसको इशू बनाया, ये ठीक है, पॉलिटिकल विषय होता है, जब जन आंदोलन होता है तो अपोजिशन पार्टी उसको इशू बनाने का प्रयास करती है।
हम्म।
लेकिन आज मैं ये सुनिए ना, वो मैं बता रहा हूँ, लेकिन उस परिवार का, उस परिवार ने जो विषय को रखा और जिस प्रकार से परिवार के पक्ष में सरकार खड़ी रही, आज सुप्रीम कोर्ट का मैटर हो, हाई कोर्ट का विषय हो, सरकार उस मुकदमे को लड़ रही है।
तो विपक्ष का मुद्दा तो है ही। हम्म। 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 हम्म।
और एक विषय मैं और आपके सामने रखना चाहता हूँ, ये जो घटनाक्रम का जो मूल अपराधी है वो आज भी जेल के अंदर है।
हम्म। हम्म।
और जिस परिस्थितियों से जो लोग कहते हैं भाई प्रेशर मेंटेन होता है, सरकार का प्रेशर रहता है, तो आज मैं कह सकता हूँ मुख्यमंत्री पुष्कर धामी जी ने जिस प्रकार से कड़ाई उसमें दिखाई है, इस प्रकार के अपराध करने की कल्पना उत्तराखंड राज्य के अंदर नहीं करेगा।
हम्म। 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 लेकिन आपके जो नेता हैं आप ही के अंदर से कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ों में संलिप्त हो जाते हैं कि सरकार को और संगठन को नीचा देखना पड़ता है, वहाँ बैलेंस कैसे करेंगे?
देखिए, मैंने जैसे शुरू में कहा कि उत्तराखंड के अंदर अब हर व्यक्ति हमसे, अधिकतर लोग हमसे जुड़े हैं, दूसरे दलों के लोग भी जुड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये ठीक है, जो चीज़ नहीं होनी चाहिए उसके लिए हम जहाँ सरकार कठोरता कर रही है वहीं दल के नाते, प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते मेरे सामने जो विशेष प्रकार का आता है, हम उस व्यक्ति को पार्टी के अंदर एक घंटा भी रहने की अनुमति नहीं देते।
हम्म। लेकिन भट्ट साहब, हाई कोर्ट ने कई मामलों में आपकी पैरवी की, लेकिन जब यहाँ से लोग सुप्रीम कोर्ट चले गए तो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसलों को बदल दिया।
नहीं, ऐसे बात बताइए, मैं जो मैं जब से अध्यक्ष जितना मैटर है मैं बता सकता हूँ आपको, चाहे यही वाला मैटर है, अंकिता वाला मैटर है,
हम्म। अतिक्रमण वाला मामला है, हाई कोर्ट में ने स्टैंप लगाई थी, सरकार खामोश थी, लेकिन वहां पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट में हल्द्वानी में, तो लेकिन उसके बाद जी।
हल्द्वानी की बात आप, आप हल्द्वानी की चर्चा कर रहे हैं ना, आप हल्द्वानी की चर्चा कर रहे हैं, हल्द्वानी के अंदर रेलवे की भूमि पर हाई कोर्ट का जो डिसीजन था वो रेलवे बनाम हाई कोर्ट था।
हम्म। जी। हाँ। सवाल ये भी था सरकार बनाम लोग क्यों नहीं थे?
रेलवे मैं बता नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ आपको सर, इसको क्लियर करना पड़ेगा।
हम्म।
रेलवे की भूमि पर कब्जेधारी लंबे समय से थे और सब लोग जानते हैं कि उन्होंने कब्जे कराए, ठीक, एक पक्ष है।
हम्म। हम्म, ठीक है। हम्म।
मैं कहता हूँ सरकार का कर्तव्य क्या था, अगर हाई कोर्ट का फैसले का सुप्रीम कोर्ट को यथाचित मानता तो उन लोगों की चिंता करना ये सरकार की काम था।
हम्म। हम्म।